Good morning everyone, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। चलिए देख लेते हैं आज के लिए आपके लिए क्या है एंजल गाइडेंस। आज आपकी एंजल्स, आपके एंसेस्टर्स आपको क्या कुछ गाइडेंस देना चाहते हैं। जस्ट अ मिनट, बस आपको क्या कुछ गाइडेंस मिलने वाली है आज, हम ये देख लेते हैं। चलिए कार्ड्स की एनर्जी निकालते हैं, देखते हैं क्या कुछ गाइडेंस मिलने वाली है आपको, क्या कुछ एंजल्स यूनिवर्स आपको गाइडेंस के रूप में देना चाहते हैं। ठीक है, 4 कार्ड्स हैं, 1 more, 5 cards and bottom of the deck, bottom of the deck है 7 ऑफ एरियल कार्ड। ओके, चलिए कार्ड्स देख लेते हैं क्या कार्ड्स हैं। न्यू बिगनिंग्स, वाओ, स्ट्रेंथ, बहुत ही अच्छा कार्ड, wheel of fortune, क्या बात है। मेजर अरकानाज आए हैं 3, बहुत ही अच्छा। तो यहाँ पे जो कार्ड है, सबसे पहले जो है मुझे कार्ड्स बता रहे हैं आपके कि आपके जो पर्सन हैं, ठीक है, आपके जो पर्सन हैं, देखो लव लाइफ को लेकर के आप परेशान बिल्कुल भी नहीं हो। लव लाइफ को आप बिल्कुल भी छोड़ दो, रिलैक्स हो जाओ, ठीक है। अगर लव लाइफ की वजह से टेंशन में हो तो आप अभी अपने फाइनेंस, अपने करियर की टेंशन लो, क्योंकि आपके अंदर पेशेंस है, ठीक है। लव लाइफ को सही करने के लिए आपके अंदर पेशेंस है और लव लाइफ आपकी सही हो जाएगी खुद ब खुद, तो आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ पे है, यहाँ के कार्ड बता रहे हैं कि आपके देखो थोड़ा सा आप इन्वेस्ट करने से पहले ज़्यादा सोच रहे हो। आप अपने करियर में थोड़ा सा पैसे लगाने से, या फिर हो सकता है कि न्यू बिजनेस स्टार्ट करना है, लेकिन आपको कोई आइडिया नहीं है कि आपका बिजनेस जो है कैसे ग्रो करेगा या फिर कितना ग्रो करेगा, या फिर आपको करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। थोड़ा सा आप थोड़ा सा सस्पिशन में मुझे दिखाई दे रहे हो। तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि आप सस्पिशन में मत रहो, कंफ्यूजन में मत रहो। आप जो है आपको इन्वेस्ट करना है, आपको सही लगता है तो आप इन्वेस्ट करो, ठीक है। इतना ज़्यादा सोचोगे तो कुछ नहीं कर पाओगे, ठीक है। लाइफ में इतना ज़्यादा सोचने से कुछ नहीं होता है, सोच समझ के चीज़ें करनी चाहिए, लेकिन आप ज़्यादा ही सोच रहे हो, ठीक। यहाँ पे दिख रहा है कि आपके लाइफ में देखो आपको कुछ डिटेल प्लान बनाना होगा। अगर आपको करियर में सक्सेस चाहिए, आपको अपने जॉब में सक्सेस चाहिए, तो आपको डिटेल प्लान बनाना होगा। डिटेल प्लान बनाने का मतलब यही है कि आपको अपनी लाइफ में बहुत सारी चीज़ें चेंज करनी होंगी। जैसे कि आपको अपने अंदर जो है ना हड़बड़ाहट छोड़नी होगी, यानी कि घबराहट वाली, जैसे होता है ना कि जल्दबाजी में कुछ भी डिसीज़न लेना, कोई भी डिसीज़न लेना, वो डिसीज़न कैसा होगा कैसा नहीं होगा, कुछ नहीं सोचना, बस डिसीज़न ले लेना है ना। तो वो डिसीज़न जो है ना आपको बदलना पड़ेगा, वो सारी चीज़ें जो है ना बदलनी पड़ेंगी अपने अंदर, ठीक है।
आपको पेशेंस रखना पड़ेगा। अपने दिल की सुनो, ठीक है, अपने दिल की सुनो। आपका जो दिल कह रहा है वो करो। आपका जो दिल क्या कह रहा है, आप अपने दिल की बातें पहले गौर से सुनो, सोचो, समझो, है ना, उसके बाद कोई एक्शन या डिसीज़न लेना अपनी लाइफ का, ठीक है। ध्यान रखें कि जो भी डिसीज़न लोगे आपके फ़ायदे या नुकसान दोनों आपका कर सकता है, तो आप दिल से सोच करके ये सारी चीज़ें करो, ठीक है। और आपकी लाइफ में काफ़ी ज़्यादा जो है प्रॉब्लम चल रही थी, बहुत डिले हो रहा था, आप किसी काम को करना चाह रहे थे लेकिन वो काम भी नहीं हो पा रहा था आपका, ठीक है। मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि आपका जो रिलेशनशिप है, देखो आपका रिलेशनशिप में प्रॉब्लम चल रहा है। मुझे लगता है आपके हर एक चीज़ में डिले ही हो रही है, रिलेशनशिप में भी डिले है, यहाँ पे आपके जो फीलिंग्स है, जो इमोशंस है उसमें भी डिले, तो कहीं ना कहीं डिले वाली एनर्जी मुझे क्लियरली दिख रही है आपकी। यहाँ पे मैं ये भी देखूँ तो मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है जैसे कि आपका जो रिलेशनशिप है ना, आपको कहीं ना कहीं रोकता हुआ सा नज़र आ रहा है। आपको लग रहा है कि आप आगे नहीं बढ़ पा रहे हो अपनी लाइफ में, आप कुछ भी नहीं कर पा रहे हो अपनी लाइफ में। तो मुझे यहाँ पे ऐसे दिख रहा है जैसे कि आप जो हैं, ठीक है, आप अपने आप को बहुत हद तक कंट्रोल कर रहे हो, बहुत हद तक बहुत ज़्यादा चीज़ें चेंज करना चाह रहे हो, बहुत हद तक बहुत सारी चीज़ें जो है एकदम से ख़त्म करना चाह रहे हो। तो यहाँ पे वो भी दिख रहा है आपकी लाइफ में। आपके अंदर स्ट्रेंथ है, पावर है, अपनी पावर को आप पहचानना चाहते हो। आपकी लाइफ में एक न्यू बिगनिंग आने वाली है, ठीक है। आपको न्यू बिगनिंग के लिए अपनी लाइफ में तैयार रहना चाहिए। आपकी लाइफ में बहुत सारी चीज़ें जो है ना न्यू बिगनिंग, मतलब कि आपकी लाइफ में न्यू बिगनिंग होनी ही है, ठीक है। तो आप अपनी लाइफ में न्यू चैलेंजेस का वेट कर रहे थे, तो अब न्यू चैलेंजेस आने वाले हैं आपकी लाइफ में, आपको पूरी तरीके से यहाँ पे तैयार रहना चाहिए, ठीक है। तो ये है आज के लिए एंजल गाइडेंस। मिलते हैं फिर अगली रीडिंग में। I hope reading आपके साथ रेजोनेट की होगी। मिलते हैं अगली रीडिंग में। Bye bye.